सम्मानित साथियों को मेरा नमस्कार। mk education channel में आपका स्वागत है। आज हम साथियों cm राइस संबंधी जो स्कूलों में समय सारणी बनेगी, अभी तो वैसे रिजल्ट नहीं आया है, लेकिन जब नए सत्र में विद्यालयों का संचालन होगा तो शिक्षक कितने कालखंड पढ़ाएगा, बच्चों की जो समय सारणी बनेगी कक्षा की पढ़ाने की, उसकी आज हम रूपरेखा रूपरेखा को समझेंगे। जिन शिक्षक साथियों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए कि आने वाली ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो जो cm राइस संबंधी लेटेस्ट अपडेट है उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा। तो आज हम देखते हैं महत्वपूर्ण जानकारी को। दिया गया है साथियों, एक प्रभावी समय सारणी बनाने के लिए आवश्यक सिद्धांत। cm राइस school से संबंधित ही यह जानकारी है। पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के लिए स्कूल का समय चार घंटे का रहेगा। जो प्री प्राइमरी के बच्चे रहेंगे उनके लिए यह समय दिया गया है। कक्षा एक से पाँच के विद्यार्थियों के लिए समय छः घंटे का रहेगा प्रतिदिन, और कक्षा छः से दस के जो विद्यार्थी रहेंगे उनके लिए प्रतिदिन विद्यालय का समय साढ़े छः घंटे एवं कक्षा ग्यारह से बारह के लिए साढ़े पाँच घंटे होना चाहिए। अब हम देखते हैं अगली स्टेप। स्कूल की समय सारणी स्कूल की प्रार्थना के साथ प्रारंभ होनी चाहिए। समय सारणी में यह स्पष्ट रूप से बताया जाना चाहिए कि कब क्या होना है। कक्षा छः से बारह के लिए प्रार्थना का समय बीस मिनट से अधिक नहीं होना चाहिए। समय सारणी बनाते समय यह प्रयास किया जाना चाहिए कि कठिन विषय जैसे गणित, विज्ञान आदि लघु अवकाश के पहले संचालित किए जाएं। तीसरा स्टेप, चौथा स्टेप देखते हैं। यदि किसी विषय के दो या तीन शिक्षक हैं तो आपको उनके पीरियड इस प्रकार निर्धारित करना चाहिए कि यदि एक शिक्षक अनुपस्थित हो तो अन्य शिक्षक द्वारा अनुपस्थित शिक्षक की कक्षा में पढ़ाने की व्यवस्था आसानी से की जा सके। अगला स्टेप है, संस्था की समय सारणी लचीली होनी चाहिए ताकि विद्यार्थी के हित में आवश्यकता के अनुसार उसमें बदलाव किए जा सकें। अगला महत्वपूर्ण बिंदु देखते हैं, विद्यालय की समय सारणी बनाते समय इस बात का विशेष तौर पे ध्यान रखें कि प्रति शिक्षक को न्यूनतम चार पीरियड दिए जाने चाहिए, कम से कम चार पीरियड। सभी शिक्षकों के बीच पीरियड का समान रूप से विभाजन करें। अगला है, यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि शिक्षकों को कॉपी जांचने का समय मिले, जब तक आवश्यक ना हो उन्हें लगातार पीरियड ना दिया जाए।
अगला है स्टेप, स्कूल की समय सारणी में पुस्तकालय, खेलकूद और प्रायोगिक कार्यों के लिए विशेष स्थान होना चाहिए। सुझाव के रूप में अगले सेक्शन में दी गई समय सारणी में सभी कक्षा के लिए समय सारणी में शामिल किए जाने वाली पाठ सहगामी गतिविधियों का उदाहरण दिया गया है। अब हम देखते हैं साथियों पूर्व प्राथमिक जो विद्यालय रहेंगे उनके लिए जो हम डिटेल्स में जानकारी को देखते हैं। प्राइमरी के बच्चों के लिए शिक्षण और सीखने का कुल समय चार घंटे प्रतिदिन रहेगा, मतलब एक सप्ताह में चौबीस घंटे। अब इसके अंतर्गत क्या-क्या शामिल है, कैसे डिवाइडेड करना है, उससे भी हम देखते हैं। इसमें से दैनिक एक घंटा ब्रेक आब्लिक अवकाश, शॉर्ट ब्रेक और लंच ब्रेक और रेस्ट टाइम इसी में शामिल रहेगा और प्रति सप्ताह छः घंटे का अवकाश आवंटित किया जाना है। विभिन्न शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक गतिविधि में सप्ताह के शेष 18 घंटों का विभाजन नीचे दिया गया है। जैसे कुल समय दिन में चार घंटे का रहेगा, आप देख सकते हैं। अवकाश साठ मिनट प्रतिदिन, लघु अवकाश भी इसमें रहेगा शामिल, भोजन अवकाश और आराम का समय शामिल किया गया है। भाषाई गतिविधि के अंतर्गत पाँच घंटे, संख्या ज्ञान और पूर्व गणित की गतिविधियाँ पाँच घंटे की होंगी। यहाँ पे हम प्रति सप्ताह के हिसाब से देख रहे हैं, आप देख सकते हैं। संख्या सॉरी शारीरिक विकास फाइनल ऑफ ग्रॉस मोटर कौशल ये डेढ़ घंटे का रहेगा। खेलने का समय संरचित और फ्री खेल ग्रास मोटर कौशल डेढ़ घंटे। सर्कल समय सुबह के कार्य डेढ़ घंटे के, अंतिम समय दोपहर के कार्य डेढ़ घंटे के, कला अभिव्यक्ति संगीत और गति ये दो घंटे की। तो इस प्रकार ये प्रति सप्ताह में कुल सीखने का समय का जो घंटा रहेगा ये 18 घंटे का होगा। इसमें यहाँ पे अवकाश को हमने छोड़ दिया है। अब हम देखते हैं प्री प्राइमरी टाइम टेबल की योजना बनाने के लिए प्रमुख दिशा निर्देश दिए गए हैं। पठन और कहानी सुनाने के कालखंड को भाषा आधारित गतिविधि के कालखंड में प्रति सप्ताह कम से कम चार बार शामिल करें। पठन और कहानी सुनाने के कालखंड को। फिर कह रहा है भाषा आधारित और संख्यात्मक गतिविधि अवधि में शिक्षक के नेतृत्व में निर्देश और छात्र कार्य समय दोनों शामिल होना चाहिए, जिसमें शिक्षक व्यक्तिगत रूप से विद्यार्थियों के साथ काम करेंगे।
अगला है महत्वपूर्ण पॉइंट, संरचित या मुक्त खेल या कला और अभिव्यक्ति के साथ साक्षरता या संख्यात्मकता को जोड़ने वाली एकीकृत गतिविधियों को डिज़ाइन करें। प्रातः सुबह का सर्कल टाइम और क्लोजिंग सर्कल टाइम गतिविधि विद्यार्थियों के लिए हर दिन शुरू और समाप्त करने के लिए एक निर्धारित संरचना के लिए महत्वपूर्ण है। इन समय में सामाजिक भावनात्मक गति सीखने की गतिविधियाँ, गणित अवधारणा संशोधन, मानसिक गणित, त्वरित बोलने की गतिविधियाँ आदि शामिल होंगी। अब देखते हैं प्राथमिक कक्षाएँ जो होंगी कक्षा एक से पाँच तक, प्रति खंड के लिए शिक्षण और सीखने का कुल समय छः घंटे प्रतिदिन होगा, अर्थात सप्ताह में छत्तीस घंटे। इसमें से एक से दैनिक एक घंटे का ब्रेक, पंद्रह साठ पंद्रह मिनट शॉर्ट ब्रेक रहेगा इसमें सम्मिलित, और पैंतालीस मिनट लंच ब्रेक हेतु आवंटित करें। थोड़ा मिस हो गया है। इसमें देखिए साथियों, विभिन्न शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक गतिविधि में सप्ताह के शेष तीस घंटों का विभाजन नीचे दिया गया है। भाषा हिंदी के लिए पाँच घंटे, अंग्रेजी भाषा के लिए तीन घंटे और गणित विषय के लिए पाँच घंटे। यहाँ सप्ताह में ये घंटे शामिल हैं। पर्यावरण अध्ययन केवल कक्षा तीन और पाँच के लिए तीन घंटे, पुस्तकालय के लिए एक घंटे, कहानी कथन पठन का पीरियड दो घंटे। इस प्रकार प्रति सप्ताह में कुल अकादमिक गतिविधि हेतु उन्नीस घंटे शामिल होंगे। और जो गैर अकादमिक कार्य होंगे जैसे कि प्रार्थना प्रार्थना सभा दो घंटे, इक्कीसवीं सदी के कौशल दो घंटे के, खेलकूद के पीरियड चार घंटे के, नृत्य आधा घंटा, थिएटर आधा घंटे के, संगीत आधे घंटे के, बागवानी आधे घंटे के, पेंटिंग, ड्राइंग, मूर्तिकला और सिलाई ये आधे घंटे के ग्यारह घंटे इसमें शामिल रहेंगे। तो इस प्रकार ये हो गए तीस घंटे सप्ताह में शामिल जो रहेंगे। अब देखते हैं इसमें जो विद्यालय, प्राथमिक विद्यालय समय सारणी बनाने के लिए प्रमुख दिशा निर्देश। साक्षरता, पहली भाषा और संख्यात्मक अवधि का कालखंड प्रतिदिन कम से कम एक घंटे का होना चाहिए। विद्यार्थी के पास प्रतिदिन 20 मिनट कहानी सुनाने, निःशुल्क पढ़ने का कालखंड होना चाहिए।
विद्यार्थी को स्कूल में उपलब्ध सभी कला, व्यावसायिक और अन्य पाठ्येतर गतिविधियों का पता लगाने का अवसर मिलना चाहिए। इसीलिए सप्ताह के दौरान प्रत्येक गतिविधियों के लिए 30 मिनट का समय निर्धारित अवश्य करें। इसी प्रकार यहाँ पे अब हम देखते हैं माध्यमिक कक्षा कक्षा छः से आठ जो रहेगा, इसके लिए साढ़े छः घंटे का समय निर्धारित किया गया है पर डे के हिसाब से तो ये उनचालीस घंटे प्रति सप्ताह। इसमें दैनिक एक घंटे का break, short break plus lunch break और छः घंटे प्रति हिसाब प्रति सप्ताह के लिए आवंटित किए गए हैं। विभिन्न शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक गतिविधियों में सप्ताह के शेष तैंतीस घंटों का विभाजन आगे दिया गया है। तो इसमें भी आप देख सकते हैं, अवकाश जो रहेगा पैंतालीस मिनट प्लस पंद्रह मिनट प्रतिदिन, मतलब साठ मिनट यानी एक घंटे का अवकाश प्रतिदिन का रहेगा। हिंदी भाषा का जो पीरियड रहेगा ये प्रति सप्ताह के हिसाब से यहाँ पे घंटे दिए गए हैं, तीन घंटे। यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन दशमलव सात पाँच घंटे, संस्कृत के लिए तीन घंटे, गणित के लिए तीन दशमलव सात पाँच घंटे, सामाजिक विज्ञान के लिए तीन दशमलव सात पाँच घंटे, विज्ञान के लिए तीन दशमलव सात पाँच घंटे और पुस्तकालय के लिए जीरो दशमलव सात पाँच घंटे। इस प्रकार प्रति सप्ताह में कुल अकादमिक गतिविधि हेतु बाईस, साढ़े बाईस घंटे का समय निर्धारित रहेगा। और जो गैर अकादमिक कौशल होंगे, इसमें प्रार्थना सभा के लिए दो घंटे बीस मिनट प्रतिदिन, खेलकूद के पीरियड तीन घंटे के रहेंगे शामिल, इक्कीसवीं सदी के कौशल दो घंटे के, नृत्य थिएटर संगीत जीरो दशमलव सात पाँच घंटे, व्यावसायिक सदन क्लब साहित्य गतिविधियाँ दो घंटे की, पेंटिंग ड्राइंग मूर्तिकला सिलाई जीरो दशमलव सात पाँच घंटे। तो इस प्रकार हम देख सकते हैं दस दशमलव पाँच घंटे जो रहेंगे प्रति सप्ताह में कुल गैर अकादमिक गतिविधि हेतु इतने घंटे डिवाइड रहेंगे। इसके बाद हम देखते हैं साथियों, तो आज हमने बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को जाना। आशा है आपको यह जानकारी पसंद आएगी। अगले वीडियो में हम और भी CM राइस school से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी को आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे।
चैनल में बने रहने के लिए आप इस चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लीजिए। हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मेरा नमस्कार।